नमस्कार, स्वागत है आप सभी का GYAN GANGA चैनल पर। वैदिक ज्योतिष के अनुसार सभी 27 नक्षत्रों में आठवें स्थान पर पुष्य नक्षत्र आता है। ये बहुत ही शुभ नक्षत्र माना जाता है। जब ये नक्षत्र रविवार के दिन आता है तो वार और नक्षत्र के संयोग से जो योग बनता है उसे Ravi pushya yoga के नाम से जाना जाता है। किसी भी शुभ कार्य के लिए ये योग सबसे अच्छा माना जाता है। मुहूर्त हो या नहीं, नक्षत्रों की स्थिति प्रतिकूल हो या अनुकूल हो, इस योग में किया गया कार्य बहुत ही लाभप्रद माना जाता है। इस योग में विवाह नहीं किया जाता। ये योग यंत्र सिद्धि के लिए बहुत ही शुभ माना गया है। इस योग में पूजा अर्चना करना भी बहुत फलदायी माना जाता है। इस योग में आर्थिक समृद्धि भी आने की मान्यता है। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि साल 2025 में Ravi pushya yoga कब है, दिन, दिनांक व समय क्या रहेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने इसे सब्सक्राइब नहीं किया है तो आगामी Ravi pushya yoga की तिथियों की जानकारी प्राप्त करने के लिए आज ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको मेरे वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। वीडियो अच्छा लगे तो उसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। साल 2025 में Ravi pushya yoga बन रहा है 9 मार्च 2025 दिन रविवार के दिन रात के ग्यारह बजकर पचपन मिनट से 10 मार्च की सुबह छः बजकर छत्तीस मिनट तक। इसके पश्चात Ravi pushya yoga बनेगा 6 अप्रैल 2025 दिन रविवार के दिन सुबह छः बजकर पाँच मिनट से 7 अप्रैल की सुबह छः बजकर चार मिनट तक। इसके बाद Ravi pushya yoga बनेगा 4 मई 2025 दिन रविवार को सुबह पाँच बजकर अड़तीस मिनट से दोपहर बारह बजकर तिरपन मिनट तक। इसके बाद Ravi pushya yoga बनेगा 7 दिसंबर 2025 दिन रविवार को सुबह चार बजकर ग्यारह मिनट से सात बजकर दो मिनट तक। मेरे वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलेंगे किसी नए वीडियो के साथ।